ये nomad sculpt का इंटरफेस। अगर यहाँ पे आप उंगलियों की मदद से राइट साइड को ड्रैग करोगी तो ये आपको लेफ़्ट साइड को दिखाई देगा और लेफ़्ट साइड तक ड्रा करोगे तो ये राइट साइड को दिखाएगा। अगर आप ऊपर की तरफ ड्रैग करोगे तो ये नीचे की तरफ दिखाएगा और ये नीचे की तरफ ड्रैग करोगे तो आपको ऊपर के हिस्से दिखाई देगा। अगर आपको जूम करना है, यहाँ पे आप जैसे मोबाइल कैमरे पे जूम करते हैं ऐसे दोनों उंगलियों पे आप जूम कर सकते हैं और जूम आउट भी कर सकते हैं। उसके साथ आपको राइट साइड में कुछ टूल्स दिखाई देंगे यहाँ पे, और टूल्स के ऊपर एक टूल्स का जो आइकन है उस पर क्लिक करने से एक साथ आपको सारे टूल्स दिखाई देंगे। और लेफ़्ट साइड में आप देख सकते हैं ये वाला जो है ये रेडियस है। इस सारे टूल्स को कितना ज़्यादा काम करना है, कितना एरिया पे काम करना है, ये रेडियस से आप कंट्रोल कर सकते हो। और उसके नीचे है इंटेंसिटी, आप इस टूल को कितना ज़्यादा काम करेगा और कितना कम काम करेगा इस इंटेंसिटी के मदद से आप कमा सकते हो और बढ़ा भी सकते हो। सपोज फॉर मैंने उसको पूरा बढ़ा दिया तो ये ज़्यादा काम करेगा और उसे कमा दिया पूरा तो ये कम काम करेगा। जैसे कि मैं कमा दिया तो ये देख सकते हैं ये कम काम करेगा। इसके नीचे आपको दिख, दिख रहा होगा एक एस वाई एम का लिखा हुआ, ये एक मिरर कह सकते हैं हम। इसका मतलब है यहाँ पे हम एक तरफ काम करेंगे तो ये दूसरा तरफ भी ऑटोमेटिकली बन जाएगा। एक तरफ मिरर है, उसके नीचे कुछ शॉर्ट कोड दिया गया है यहाँ पे, ये सारे शॉर्ट कोड्स हैं। उसके अलावा यहाँ पे ओंडो रीडो भी आपको दिया गया है, ये ओंडो और ये रीडो। और इसके साइड में ये है हिस्ट्री, आप जितने भी टूल्स यूज़ किए होंगे उन सारे टूल्स का ये हिस्ट्री में सारे दिखाई देगा। और यहाँ पे कुछ शॉर्टकट्स, और ऊपर की तरफ ये सारे टूल्स का मैनेजमेंट, टूल्स का सेटिंग और प्रोजेक्ट सेटिंग और बहुत कुछ है।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है लोकनाथ और आप देख रहे हैं Loka Edit चैनल। दोस्तों अगर आपको nomad sculpt सीखना है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
तो यहाँ पे राइट साइड कॉर्नर पे आपको फ्रंट लिखा हुआ एक रेड कलर का बॉक्स दिख रहा होगा। इस क्यूब को स्नैप क्यूब कहा जाता है। तो अगर ये आपको शो नहीं हो रहा है, आप सीधा सेटिंग में जाकर देख सकते हैं, यहाँ पे स्नैप क्यूब लिखा हुआ है सेटिंग पर नीचे। यहाँ पे आपको ऑन ऑफ कर सकते हैं। देख सकते हैं ये गायब हो गया क्योंकि मैंने ऑफ कर दिया। फिर से उसे ऑन कर देता हूँ। देख सकते हैं ये फिर से आ गया। तो ये स्नैप क्यूब क्यों ज़रूरी है? सबसे पहले आपको दिख रहा होगा मैंने एक स्पीयर ऐड किया है। सपोज फॉर इस स्पीयर के मैं राइट साइड में हूँ। ये आपको कैसे पता चलेगा कि ये आप स्पीयर के राइट साइड पर हो अगर ये क्यूब नहीं होगा तो? सपोज मैं इस क्यूब को हटा देता हूँ। तो अगर हम यहाँ पे स्नैप क्यूब को देखते हैं तो हम, हमें पता चलता है कि हम स्पीयर के पिछले हिस्से में है, स्पीयर के बैक साइड में है और हम उसे अच्छी तरह से modeling कर सकते हैं। स्नैप क्यूब का काम होता है कि ये आपको बताता है कि आप ऑब्जेक्ट की किस दिशा में मौजूद हो। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो पे।